मातृभूमि का मान। अपने कार्यों से व्यक्ति किस प्रकार अपनी जन्मभूमि का गौरव बढ़ाता है? अपनी जन्मभूमि की मर्यादा की रक्षा करने के लिए बलिदान होने वाले वीर योद्धा किस प्रकार सम्मान के पात्र होते हैं? उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य न प्राप्त हो जाए। स्वामी विवेकानंद। पात्र परिचय। राव हेमू, बूंदी के राव। अभय सिंह, चित्तौड़ के सेनापति। महाराणा लाखा, चित्तौड़ के महाराणा। चारणी, एक गायिका। वीर सिंह, बूंदी का राजपूत। अन्य पात्र, कुछ वीर सिपाही। पहला दृश्य, स्थान बूंदीगढ़। बूंदी के राव हेमू अपने कक्ष में मेवाड़ के सेनापति अभय सिंह से बातें कर रहे हैं।
महाराव, सिसोदिया राज्य हाड़ाओं को आदर और स्नेह की दृष्टि से देखता है।
तो आप बूंदी को मेवाड़ की अधीनता स्वीकार करने की आज्ञा लेकर क्यों आए हैं?
महाराव, हम राजपूत यूँ अलग अलग रहकर विदेशियों का सामना कैसे कर सकते हैं? हम सब अपनी शक्ति एक केंद्र में रखें।
और वह केंद्र है चित्तौड़।
जो राजवंश पहले मेवाड़ के अधीन थे, वे आज भी।
अभय सिंह जी, हाड़ा वंश किसी की गुलामी स्वीकार नहीं करेगा।
महाराव, राजपूतों को एक सूत्र में बांधने की शक्ति जिसमें है, वे हैं महाराणा लाखा।
शक्ति की बात छोड़ो अभय सिंह, हर राजपूत को अपनी शक्ति पर नाज है। बूंदी स्वतंत्र है और स्वतंत्र ही रहेगा। अधीन होकर किसी की सेवा करना हमें मंजूर नहीं।
तो मैं जाऊँ?
आपकी इच्छा।
दोनों का दो तरफ विपरीत दिशाओं में प्रस्थान। पर्दा गिरता है। दूसरा दृश्य, स्थान चित्तौड़ का राजमहल। महाराणा लाखा बहुत चिंतित मुद्रा में घूम रहे हैं।
मुट्ठी भर हाड़ाओं ने हमें हरा दिया। मेवाड़ के इतिहास पर कलंक का टीका लग गया। मुझे कितनी ठेस पहुँची है, यह मेरा हृदय ही जानता है।
अभय सिंह का प्रवेश।
महाराणा जी, सभासद आपके दर्शन पाना चाहते हैं।
सेनापति, आज मैं दरबार में नहीं जाऊँगा। आप जानते हैं कि जब से हमें नोमरा के मैदान में बूंदी के राव हेमू से हारकर भागना पड़ा, मेरी आत्मा मुझे धिक्कार रही है।
महाराणा, हाड़ाओं ने रात के समय अचानक हमला बोल दिया। आप कहाँ भागे? हम ही आपको खींच लाए।
मैं अपने मस्तक से यह कलंक धो डालना चाहता हूँ।
मेवाड़ के सैनिक आपकी आज्ञा पर अपने प्राणों की बलि देने को तैयार हैं।
महारावल बप्पा का वंशज मैं लाखा आज प्रतिज्ञा करता हूँ कि जब तक बूंदी के दुर्ग में सैनिकों सहित प्रवेश नहीं करूँगा, तब तक अन्न जल ग्रहण नहीं करूँगा।
महाराणा, छोटे से दुर्ग के लिए इतनी बड़ी प्रतिज्ञा। बूंदी को उसकी धृष्टता का दंड मिलेगा, पर महाराणा, इसमें कई दिन लग सकते हैं। आप ऐसी भीषण प्रतिज्ञा ना करें।
सेनापति, सूर्यवंश में पैदा होने वाले कभी अपनी प्रतिज्ञा वापस नहीं लेते।
नेपथ्य से गीत। ये सागर से रत्न निकाले, युग युग से है गए संभाले, इनसे दुनिया में उजियाला, तोड़ मोतियों की मत माला। गाते हुए चारणी का प्रवेश।
कुछ गा रही थी चारणी? क्या तुम देश को एक सूत्र में बांधने को कह रही थी? क्या मैं दो वंशों में दुश्मनी पैदा करने जा रहा हूँ?
यह आप क्या कहते हैं महाराणा?
चारणी, महाराणा ने प्रतिज्ञा की है कि जब तक वे बूंदी के गढ़ को जीत ना लेंगे, अन्न जल ग्रहण ना करेंगे।
महाराणा, यह देश के हित में नहीं है।
किंतु महाराणा की प्रतिज्ञा तो पूरी होनी ही चाहिए।
उसका एक उपाय है, यहाँ बूंदी का नकली किला बनाया जाए। महाराणा उस पर विजय प्राप्त कर अपनी प्रतिज्ञा पूरी कर ले।
देश के हित में ही मैं ऐसा करने को तैयार हूँ, किंतु हाड़ाओं को उनकी दृष्टता का दंड मैं समय आने पर अवश्य दूँगा।
तीसरा दृश्य, जंगली प्रदेश। नकली दुर्ग के मुख्य द्वार पर महाराणा लाखा और अभय सिंह।
महाराणा, दुर्ग ठीक बन गया है ना?
इस मिट्टी के किले को मिट्टी में मिलाने से मेरी आत्मा को शांति न मिलेगी। अब प्रतिज्ञा पूरी कर ये विचार करना होगा कि बूंदी को मेवाड़ की अधीनता स्वीकार करवाने के लिए क्या किया जाए।
तो महाराणा, खेल शुरू करें। दुर्ग के भीतर कुछ सैनिक रख दिए जाएँगे, जो नकली वार करेंगे। ये दुर्ग देखते ही देखते मिट्टी में मिल जाएगा। आइए, अब चलें।
दोनों का प्रस्थान। दूसरी ओर से वीर सिंह का कुछ साथियों के साथ प्रवेश।
मेरे वीर साथियों, देख रहे हो सामने क्या है?
हाँ सरदार, ये हमारी जन्मभूमि बूंदी का दुर्ग है। महाराणा इसे मिट्टी में मिलाकर अपनी प्रतिज्ञा पूरी करना चाहते हैं। क्या तुम अपनी जन्मभूमि का अपमान होने दोगे? पर ये तो नकली दुर्ग है।
हम महाराणा के नौकर हैं। हमने उनका नमक खाया है।
पर क्या जन्मभूमि का अपमान होने देना ठीक होगा? आखिर बूंदी हमारी जन्मभूमि है।
नहीं, हम अपने प्राण रहते ऐसा नहीं होने देंगे।
बूंदी आप जैसे सपूतों को जन्म देकर फूली नहीं समाती। चलो दुर्ग की रक्षा करें।
सबका प्रस्थान। चौथा दृश्य, स्थान बूंदी के नकली दुर्ग का बंद द्वार। महाराणा लाखा और अभय सिंह का प्रवेश।
सूर्य डूबने को आया है। कैसी लज्जा की बात है। हमारी सेना बूंदी के नकली किले पर भी चित्तौड़ का झंडा नहीं फहरा पाई।
महाराणा, जब मैंने दुर्ग से अग्नि वर्षा देखी तो मैं हैरान रह गया। मैंने दुर्ग में जाकर वीर सिंह से कहा कि तुम महाराणा के नौकर हो, तुम्हें उनके विरुद्ध शस्त्र नहीं उठाने चाहिए। वह बोला, जब तक एक भी हाड़ा जीवित है, बूंदी का अपमान नहीं होने देगा।
इनका जन्मभूमि के प्रति आदर सराहनीय है। क्या ऐसे वीरों के प्राण लेकर मुझे प्रतिज्ञा पूरी करनी होगी? धन्य है वह भूमि जहाँ ऐसे वीर पैदा हुए। देखो, वह अकेला कैसी फुर्ती से बाण वर्षा कर रहा है।
महाराणा देखिए, वीर सिंह पर वार हुआ और वह गिर गया।
जाओ, दुर्ग पर पताका फहराओ और वीर सिंह तथा उसके साथियों के शव आदर सहित ले आओ।
अभय सिंह का प्रस्थान।
आज इस विजय में मेरी सबसे बड़ी पराजय हुई है।
महाराणा देखिए, किले पर हमारी पताका लहरा रही है।
चारणी, मैं बहुत दुखी हूँ। वीर सिंह की वीरता ने मेरी आँखों से घमंड का पर्दा हटा दिया। ऐसी वीर जाति को अपने अधीन करने की इच्छा करना भी उचित नहीं है।
तो महाराणा, क्या बूंदी और मेवाड़ को मिलाने का कोई और रास्ता नहीं निकल सकता? वीर सिंह के शव के साथ अभय सिंह का प्रवेश। शव के पास बैठते हुए
अमर शहीद, मैं अपने अपराध की क्षमा माँगता हूँ, किंतु क्या बूंदी के राव और हाड़ा वंश इस घटना को भुला सकेगा?
राव हेमू का प्रवेश।
क्यों नहीं महाराणा? हमारी तलवार शत्रुओं के लिए उठनी चाहिए, अपनों के लिए नहीं। हम सब राजपूत एक हैं। वीर सिंह के बलिदान ने हमें जन्मभूमि का मान करना सिखाया है।
आओ, हम सब इस वीर राजपूत के आगे मस्तक झुकाएँ।
सब मस्तक झुकाते हैं, पर्दा गिरता है। लेखक हरिकृष्ण प्रेमी।